किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में। किसान भाइयों, इस समय पर लहसुन के भाव में थोड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। ऊटी लहसुन तो सात हज़ार से ऊपर बिक रहा है, लेकिन देसी लहसुन चार से पाँच हज़ार के आसपास ही मंडी में बिक रहा है। इस वीडियो में हम लहसुन के भाव के बारे में बात करेंगे। लहसुन के भाव में जो गिरावट आ रही है, इसके पीछे क्या कारण है, लहसुन में तेज़ी कब से बन सकती है, आने वाले अप्रैल महीने के बाद मई महीने में लहसुन का भाव क्या देखने को मिल सकता है और किन कारणों से लहसुन दस हज़ार के ऊपर जा सकता है। किसान भाई इस वीडियो को पूरा देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को अपनी तरफ से बढ़ चढ़कर लाइक भी जरूर करें। किसान भाइयों से मेरा अनुरोध है कि इस वीडियो में आपको जो भी जानकारी दी जाएगी वो मेरे अनुसार एकत्रित की गई और आंकड़ों के अनुसार दी जाएगी। आप अपने माल को खरीदने बेचने का निर्णय स्वयं के विवेक से लें। इस वीडियो में जो भी जानकारी दी जाएगी वो हमारे निजी विचार रहेंगे। लहसुन अभी मंडियों में थोड़ा मंदा बिक रहा है। ऊटी लहसुन 9000 के आसपास ऊपर में बॉक्स माल बिक रहा है और देसी लहसुन 4000 से 5000 और साढ़े पाँच हज़ार के आसपास बिक रहा है। कहने से मेरा मतलब है कि अभी भी अच्छा भाव चल रहा है, लेकिन बीते दिनों जब ऊटी लहसुन की थ्रेसिंग चल रही थी, यानी कि कटाई चल रही थी, उस समय अच्छी तेज़ी लहसुन में देखने को मिल रही थी। अभी पाँच से आठ दिन के बारे में बात करें तो लगातार लहसुन के भाव में स्थिरता, समानता या मंदी ही देखने को मिली है। अभी के समय पर ऊटी लहसुन लगभग ख़त्म होने को है। देसी लहसुन किसानों के पास बड़ी मात्रा में पड़ा हुआ है, किसान भाई कटाई भी कर रहे हैं। देसी लहसुन की अच्छी खासी आवक भी देखने को मिल रही है। सबसे पहले बात करते हैं कि लहसुन के भाव में गिरावट क्यों आ रही है और किस प्रकार से भाव देखने को मिल रहा है। लहसुन के भाव में गिरावट किसान भाइयों ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है। उन मालों में गिरावट देखने को मिल रही है जो माल कमज़ोर है, क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, लहसुन की क्वालिटी छोटी है, उन उन वेराइटियों में जो भाव है उसमें काफ़ी अंतर देखने को मिल रहा है। अगर बढ़िया क्वालिटी का लहसुन मंडी में पहुंचता है तो उसे निश्चित तौर पर अच्छा भाव मिलने की पूरी संभावना है। किसान भाइयों, अभी जो देसी लहसुन मंडी में आवक ज़्यादा हो रही है, कहीं ना कहीं जो भाव है वो थोड़ा मंदा देखने को मिल रहा है। ऊटी लहसुन भी किसान भाई मंडी में लेकर आ रहे हैं, लेकिन वो लहसुन पूरी तरह से सूख चुका है, जिसमें वजन भी कम निकल रहा है। इसके अलावा बहुत दिनों से ऊटी लहसुन का पर्दा भी कमज़ोर हो गया है, जिस कारण ऊटी मालों में भी थोड़ी लेवाली कम देखने को मिली है और लहसुन का बाजार थोड़ा मंदा देखने को मिल रहा है। आने वाले समय में लहसुन के भाव के बारे में बात करें तो लहसुन में इस साल तेज़ी बनने की संभावना शुरुआत से ही देखने को मिल रही थी। कई विशेषज्ञों का मानना है कि 2023 में किसानों को लहसुन के अच्छे भाव मिलेंगे। हालांकि अभी भाव अच्छा चल रहा है, लेकिन कुछ कारणों के अनुसार लहसुन के भाव में थोड़ा मंदापन देखने को मिला है, लेकिन आने वाले समय में उम्मीद यही है कि भाव में ज़रूर ज़रूर सुधार होगा और किसानों को एक बार फिर से लहसुन का अच्छा भाव मिलेगा और लहसुन में अच्छी तेज़ी बनेगी। अभी थोड़ी स्थिति नरम है, लेकिन उम्मीद के मुताबिक आने वाले समय में लहसुन में सुधार हो सकता है। किसान भाइयों, ये मेरे निजी विचार है, आप कोई भी निर्णय स्वयं के विवेक से लें और आपके अनुसार लहसुन का भाव क्या रहेगा नीचे कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।